मा जन्मले एक अल्वानियन, नागरिक ताले एक भारत्य नागरिक र आस्थाले एक कैथोलिक बिच्छुनी हूँ मा संसार मा आयें, तेसेले संसार को सेवा मा समर्पीत रहें मन मा संदाई श्वर लाए राखें, सेवा गर्द है गायें, मदर टेरिसा एगनीस गोंगसा बोजुषकी को जन्म सन उन्नाई से दस इसकोबजे मा भैक हो, यो हाल मेसोडोनिया को राजदानी सहर हो अठारा बर्शक उमेर मा उनले क्याथोलिक बिच्छुनी बन्ने निने गरिन, तेसरी उनले सिस्टर मरी टेरेसा को पहिचान बोक्न पुगिन बिच्छुनी को दाइत्तो परोपकारी सेवा गर्न हो बन्ने संकल्पका साथ उनी भारत आई पुखिन उनले भारत को कोलकता मा सिछिका बन्दै सेंट मेरीज स्कुल मा पड़ाउने काम गरिन स्कुल मा परधान धापक को भुमिका पनी निर्भाः गरिन उनले सिछिका हुदा भनेके थिन मला इकलीला नानियोरको जिन्दगी मा उज्यालो भर्न दिन्नु मा इनियोरको जिन्दगी यती उज्यालो बनाऊन चाहां चुकी उनियोरले भाविश्यमा गरे संसार उज्यालो बनाऊने चनु उनी कल्कत्ता बाट इस्कुल को बिदाको समाय हिमाले घुम्न जादा जादै उनको जीवनले नया सोरुपलीने नीदो गरे। अब पड़ाउना छोडेर कल्कत्ता को मैली कुचाईली गल्ली मा गयर सेवा गरने आदेस उनला इसोरले दियेको ठांदै उनी सबाईले त्यागेका सबाईले गिनाउने बस्तिका गरी बरुगो सेवा गरन थाली। केई बर्षको निरंतर सेवा पची आफने परोपकारी संस्ता मिसेनरीज अफ चारिटी सुरुगरीन। केबल केई स्कूल मा सिच्छक सिच्छिका को आड बरसामा उनले आफनो परोपकारी संस्ता सुरुगरेके हुन। तीन दसक पची आफनो लामो सेवा समरपण को यात्रामा उनी अमेरिका को नियुवर्क पुगिन। सम्युक्त राष्टस्रंको मासबामा उनले मानप्ता रा सेवालाई फरा किलो बनाओ दै। हैचा आइवी एड़्सका बिरामयोरले अस्रम स्थापना गरदै। इसनेह मानप्ता को हेर्चा आइवी दायराला अजब फरा किलो बनाओ दै गएँ। मदर टेरेसा इंडिया को गहाना बनी सम्मानित भएँ। रा साथै उनले सोबियत पीस काउंसिल बाटा सोबियत गोल्ड मेडल बाटा सम्मानित भएँ। रा अंत्यको सम्मान सरुप 1909 अशिमा उनी नोबेल सान्ती पुरिसकार बटा सम्मानित भएँ। सम्मान केवल एक प्रतिकु जसले मदर टेरेसा को सेवा शमरपण राइसनिहलाई बुजेर परपकारलाई मदर टेरेसा को बिरासत बनाई पुस्ताई पुस्ता हस्तांतरण गर्न सक्य। मानब सेवालाई सबेवन्दा ठुलो धर्मा बनाउन सक्य। नोबेल सांथी पुरिशकार प्राप्त गरेको केई बर्स पची उनी निकेई बिरामी हुन थालीन। तरस्यवा निरंतर चल्दै नहीं गयो। मदर टेरिसा को मृत्यु सन उन्नाइस से संतानाब्यमा शताची बर्सको उमेरमा भारत को कोलकत्ता मानाई भयो। तपाईला यो वीडियो कस्तो लागेत। अरू तपाई कस्तो वीडियो खेना चाहानूंछे। कमेंट करनू सही।